नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम एस टी टी 2019 के बारे में बात करेंगे। बिहार बोर्ड ने एस टी टी 2019 की परीक्षा को रद्द कर दिया है। 28 जनवरी को दो पालियों में इसकी परीक्षा ली गई थी और इसमें दो लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ इकतालीस अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इस वीडियो के माध्यम से हम पूरा खबर बताएंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखिए और इसे दोस्तों तक अवश्य शेयर करें, जिससे उनको भी इसे पता चल सके। बिहार बोर्ड ने फिलहाल में ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। बिहार बोर्ड द्वारा एस टी टी 2019 को रद्द कर दिया है और बोर्ड ने यह निर्णय लिया है कि एस टी टी परीक्षा के कमेटी जो है गठित की गई थी, उसमें इसकी अनुशंसा के बाद जो है इसको रद्द कर दिया गया है। और परीक्षा रद्द करने के साथ ही बोर्ड ने शिक्षा विभाग को पुनः इसको आयोजित करने के लिए अनुशंसा भी भेजी है। एस टी टी 2019 जो है राज्य भर में 28 जनवरी को 317 केंद्रों पर ली गई थी और इसकी परीक्षा का आयोजन जो है दो पालियों में हुई थी। देखें तो दो लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ इकतालीस अभ्यर्थी इसमें शामिल हुए थे और प्रथम पाली में एक लाख इक्यासी हज़ार सात सौ अड़तीस और दूसरी पाली में पैंसठ हज़ार पाँच सौ तीस अभ्यर्थी इसमें शामिल हुए थे। और इसका आयोजन जो है 28 जनवरी को हुआ था। प्रश्न पत्र जो है लीक हुआ था, इसमें चार सदस्य जो है कमेटी गठित हुई थी और इसके निगरानी के बाद जो है बोर्ड के अध्यक्ष नील कमल की अध्यक्षता में कमेटी की प्रशासनिक अधिकारी संजय प्रियदर्शनी और प्रकाश नारायण की निगरानी में इसमें शामिल थे। इनके द्वारा ये कमेटी गठित की गई थी और बोर्ड ने ये मान लिया है कि प्रश्न पत्र जो है मोबाइल से लीक हुआ था अलग अलग केंद्रों पर। 28 जनवरी को जो हुआ था उसमें पहले सामाजिक विज्ञान था और सोशल साइंस ये सब भी था। इनको लेकर के जो है बोर्ड ने ये मान लिया है कि प्रश्न पत्र जो है लीक हुआ था और उसे मोबाइल से लीक हुआ था प्रश्न पत्र, आप देख सकते हैं बोर्ड ने इसे माना है और इसको यहाँ वहाँ भेजा गया है। इसके लिए प्रश्न पत्र जो है अलग अलग ग्रुप में गया है, सभी प्रश्नों को एक ही ग्रुप में डाला गया है और अलग अलग परीक्षा केंद्रों पर तोड़ फोड़ एवं हंगामा के बाद जो है प्रश्न पत्र एवं मारपीट जैसी घटनाएं हुई है, इसको देखते हुए इसे रद्द कर दिया गया है। यह आज का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर जो इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारा अगला नोटिफिकेशन आपको जब भी मैं वीडियो डालूं तो अगला नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को न दबाना भूलें, जिससे हमारा अगला खबर आप तक मिल सके।